नमस्कार मैं हूँ दिबांजनी मुईट्रा लोगसभा चुनाख को लेकर गर्मा गर्मी शुरू हो गई है और नेता एक दूसरे पर नीजी टिप्पनी से लेकर आरोप लगाने से नहीं चूक रहे ऐसे में जिनको टिकट मिल गया है वो अपने शेत्र में धुआधा रैली और जन संपर का भ्यान छेड़े हुए ऐसे ही मध्यप्रदेश के गुना लोग सभा में जोतिरादति संधिया का जन संपर का भ्यान चल रहा है और लोगों से वो जगह जगह मिल रहे है उसी कड़ी में केंद्रिय मंत्री गुना के शिवपुरी में रावत समुदाय से मिल रहे है और उन्हीं के बीच बात करते हुए उन्होंने कहा कि आप इतना वोट करें कि तीसरी बार मोदी प्रधान मंत्री बन सके नरेद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि मोदी ने अपकी बार 400 पार का नारा दिया अगर मोदी जी नहीं होते तो अनुछे 370 नहीं हट पाता किसी में हटानी की हिम्मत नहीं थी मोदी ने हिम्मत दिखाई हम आप के लिए स्पाइडर मैन जब आपको मेरी जरुरत होगी हम आप के लिए हाजिर रहेंगे तो आपने समझ लेआ कि क्यों गुना की जनता से संधिया हाथ जोड़े स्पाइडर मैन की बात कर रहे है लेकिन कॉंग्रिस सिंधिया को खरानी के रिए एक बहुत बड़ा जाल विछा रही देखना होगा कि आगे क्या होता है जानकारी देते चले कि साल 2019 में बीजेपी ने केपी आदफ को टिकेट डिया था जो जोतर आदफ सिंधिया के दाएं हाथ माने जाते थी और उस बार गुना सीट पर बीजेपी का कबजा हो गया लेकिन केपी आदफ की किस्मत खराब है जिसका नतीज़ा ये है कि कॉंग्रेस से बगावत करके सिंधिया बीजेपी में शामिल हो गया फिर बीजेपी ने उनको पुष्टैनी सीट से टिकेट दे दिया और अब वो मैदान में वही कॉंग्रेस ने राव यादवेंद्र सिंग को टिकेट दिया है राव यादवेंद्र सिंग अशोक नगर जिले से आते हैं वो फिलहाल जिला पंचायत सदसे हैं राव यादवेंद्र सिंग पहले बीजेपी में ही शामिल थे लेकिन 2023 के विधानसभा जिनाव से पहले वो कॉंग्रेस में शामिल हो गया और अब सिंधिया को टक कर दे रहे जानकारी देते चलें कि सिंग का परिवार राजनीती में काफी सक्री है अब देखना होगा कि आगे गुना का रिजल्ड क्या आता है और कौन सीट पर बाजी मारता है इसके साथी साथ सीट पर एक बार फिर सिंधिया की जद्दाव पर वही सिंधिया की मिट्टी खराब करने के लिए कॉंग्रेस ने पूरी ताकत जोग दी देखना होगा कि 4 जून को किसकी किसमत पलटी